Happy new year to all of you. तो आज हम बनाने जा रहे हैं इस हैप्पी न्यू ईयर के दिन को और भी हैप्पी बनाने के लिए Gajar Ka Halwa. इसे बनाना बहुत आसान है और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं Gajar Ka Halwa. तो यहाँ पर सुपर टेस्टी Gajar Ka Halwa बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे एकदम लाल लाल गाजर और उन्हें हम अच्छी तरीके से वॉश कर लेंगे। उसके बाद छील कर उन्हें अच्छी तरीके से ग्रेट कर लेंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हमने यहाँ पर सभी गाजरों को अच्छी तरीके से ग्रेट कर लिया है। और जैसा कि मैंने आप लोगों से कहा था, यहाँ पर आपको एकदम लाल लाल गाजर लेनी है, तभी आपका Gajar Ka Halwa बहुत टेस्टी बनेगा। तो हमारी गाजर बहुत लाल लाल है। उसके बाद लेंगे हम एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच घी और घी को हल्का सा गर्म होने देंगे। तो बस यहाँ पर हमारा घी हो चुका है गर्म। तो अब हम इसमें डाल देंगे गाजर। तो यहाँ पर हमने लगभग दो कप के करीब गाजर को ग्रेट करा है, तो हम वो पूरी गाजर इसमें डाल देंगे। उसके बाद अब हम इसे एक बार अच्छी तरीके से मिला देंगे। उसके बाद अब हम इसे ढक कर लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए अच्छी तरीके से पकने देंगे। उसके बाद लेंगे हम एक दूसरी कढ़ाई, उसमें डालेंगे दूध। यहाँ पर हम लगभग डेढ़ कप के करीब दूध ले रहे हैं, उसे हम डाल देंगे। और इसकी मलाई को हमने निकाला नहीं है, मलाई भी इसी दूध के साथ है। तो बस अब हम इस दूध को अच्छी तरीके से गाढ़ा होने तक पकाएंगे। मतलब पहले तो हम इसे अच्छी तरीके से उबालेंगे, उसके बाद इसे थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि ये गाढ़ा हो जाए। उसके बाद यहाँ पर हमें बीस मिनट हो चुकी हैं गाजर को पकाते पकाते। तो बस अब हम इसे खोलेंगे और जैसा कि आप लोग देख सकते हो हमारी गाजर यहाँ पर पक चुकी है। मतलब पूरी नहीं पकी है, पहले जैसे कि हमने डाला था तो ये गाजर बहुत दिख रही थी हमें, पर ये पकते पकते थोड़ी सी कम भी रह गई है। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे लगभग दो कप के करीब चीनी, या फिर आप जितना मीठा खाना पसंद करते हैं, कम पसंद करते हैं, ज़्यादा पसंद करते हैं, उस हिसाब से आप इसमें चीनी डाल सकते हैं। चीनी को डालने के बाद अब हम इसे अच्छी तरीके से मिला देंगे। और चीनी को अच्छी तरीके से मिलाने के बाद जो चीनी का पानी बन जाएगा उसे हम अच्छी तरीके से रिड्यूस होने तक पकाएंगे। और यहाँ पर हम अभी फ्लेम को हाई रखेंगे।
उसके बाद हमने जो दूध उबलने के लिए रखा था उसे हम एक बार चेक कर लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर दूध अच्छी तरीके से गर्म हो गया है, पर अब हम इसे अच्छी तरीके से गाढ़ा होने देंगे। उसके बाद अब हम एक बार अपने हलवे को भी देख लेते हैं। तो हमारी चीनी पूरी अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है, पर हम इसे अभी भी पका रहे हैं ताकि इसका जो पानी है वो सारा रिड्यूस हो जाए। तो उसके बाद यहाँ पर हमारा दूध अच्छे तरीके से उबल चुका है और गाढ़ा भी हो चुका है। तो बस अब हम अपनी फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, मतलब दूध की फ्लेम को। हमें गाजर के हलवे की फ्लेम को ऑफ़ नहीं करना है अभी। तो यहाँ पर हमारी चीनी का जो पानी था गाजर के साथ वो पूरा रिड्यूस अच्छी तरीके से हो चुका है। तो बस जो हमने दूध को अच्छी तरीके से गाढ़ा करके और गर्म करके रखा हुआ था उस दूध को अब हम अपने हलवे में डाल देंगे और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो यहाँ पर हमने सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लिया है और अगर हलवा है और उसमें घी ना हो तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो बस अब हम उसमें डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच देसी घी और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे। उसके बाद अब हम उसमें डाल देंगे चुटकी भर Elaichi powder. उसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे लगभग तीन से चार बड़े चम्मच के करीब बादाम। यहाँ पर हमने बादाम को लंबा लंबा काट करके लिया है। उसके बाद अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे और हमारा सुपर टेस्टी और झटपट से बन जाने वाला Gajar Ka Halwa बन करके तैयार है। तो यहाँ पर हमारा गर्मा गर्म Gajar Ka Halwa बन करके तैयार है। अगर Recipe पसंद आई हो तो ट्राई ज़रूर करना और Recipe कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live.